कि वेलकम टू मैं चैनल एक्सक्राइब ज़्याद करेंगे लास्ट वीडियो में हमने कोशेन नंबर 18 से 18 तक कर दिया था तो आज की वीडियो हम लोग 19 से स्टार्ट करेंगे ठीक है और कंटीन्यू करेंगे आज के वीडियो ठीक है कंटीन्यू करने से पहले आप सबसे रिक कंटेंट मिलेगा ठीक है फ्री और कोस्ट आपको मिल रहा है ठीक है आपको कहीं भी कुछ कोचिंग करने की जुरूत नहीं है ठीक है घर बैटे-बैटे देखो मैंने आपको लगब नाइंटी एक्टी परसेंट एक्टी टू-90 परसेंट आपको यह पूरा बुक करा दिया ठ ठीक है मैं इसको बाद में continue करूंगा बट मैंने जितना भी कर रहा है आप इसको swap करो और इसके बाद आरेस अगरवाला आप खुद से करना देखना की solve हो रहाएगी नहीं ठीक है ठीक है तो आप लोग बात सुनते नहीं हो ठीक है जीरो टू-हीरो लेवल आपको देता हू चाहिए यह चाहिए वह चाहिए यह चाहिए ठीक है चलो अभी 90 नंबर से स्टार्ट करते हैं कोशन में बोल के आ रहा है देखो तो परिमीटर आफ रेक्टेंगल एने स्क्वाइर और 60 मीटर इच देखो आप क्या बोलड़ा है क्वेशन एक रेक्टेंगल है और एक square का भी perimeter 160 है rectangle का भी perimeter 160 है the area of the rectangle is less than that of square by hundred square meter लेन तो बोला जो area of rectangle हे वो square से hundred square meter कम है समझे है जो square का area होगा ठीक है जितना भी उससे hundred meter square वेरेकुतेंगल का एर्यक कम nen Oh Tây घो लिए किस रिगटेंगल केंगटा लेंध रॉक किपना ये पुछाएं डीक है तो गाइस बहुती philosophic में है यह स्चोंसे हैं इतना सिंपल कोशनने कि आप समझ भी नहीं सकते हैं इतना सिंपल में यूंद है तो यह वीडेयो को अगर आपको पसंद आरा हां तो लाइक कर तो यह करें यह जाता हूं मुझ करें छाहे कि अगर आपको कहीं पर समझ नहीं आ रहा है तो इसको बार बार दे तो सबसे पहले देखो कोशन में दिया क्या है तो कोशन हमें पेरिमीटर ओफ रेक्टेंगल दे दिया है ठीक है कैस्ट पेरिमीटर ओफ रेक्टेंगल दिया है कितना दिया है 60 meter दिया है और दिया है perimeter of perimeter of square ठिके दोनों का बोल दिया है कि सेम सेm perimeter है ठीक है perimeter of rectangle 160 meter दिया perimeter of square 160 meter दिया है ठीक है तो अब यहां से हम perimeter of här हम क्या करेंगे सबसे पहले देखें easy क्या लग रहे है easy लग देखो यहांसे हम किसका साइड निकाल सकते हैं १ अगर आको यह छीद देखने वह मिल रहे सकते हैं मिरिच कि अलगा निकालने के लिए क्ねमें लेंग्ट या ब्रेठी दोनुँरों का साथ चाहिए जो कहीं गिवेवन नहींगे इसका साइट निकलने के लिए हमने क्या चाहिए सिफ कीछ एक साद चाहिए ठिक है वह कैसे निंगलता है सीधा सीधी क्या गरेंगे पैरपिए पॉर्मुला दीकि यहां पर पैरिमिटर औफ स्क्व और रमदो कि ह्टाइक इसकोक जाएगा फंस ट्श कर शाहिए तो स्व्डस वक्तन सेटिमिटर Tir refuse भाती स्कूर मिन क्या निए क्यां राइए दढ़ आए था हम स्कूर की अब को सब्सक्राइब कर टो इस स्कूर सांग chybaisa तोUND देको स्कुर कितना होता है हैंब कोषण में सीदा सिदा भोल दिया था इस जो स्कूर का यरिया होगा जो से 100 meter 100 meter square कम होगा rectangle के square का तब यहां से rectangle का square area निकाल लेंगे area of rectangle ठीक है area of rectangle कैसे निकाल लेंगे question में बोल दिया था ना कि जो भी square का area होगा उससे 100 100 meter square कम होगा area of rectangle ठीक है तो 16 में से हम minus 100 कर देंगे तो हमारा यहाद एगा 1500 meter square ठीक है गईस कमारा देखो area square का भी निकल गया rectangle का निकल लेकिन पूछा क्या था question में length पूछा था तो length कैसे निकलेंगे rectangle का कैसे length निकल आएगा नहीं निकल आएगा ठीक है निकलेगा तो length निकलने के लिए हमें करना क्या पड़ेगा देखते हैं क्या करना पड़ेगा ठीक है अब area से भी नहीं निकल पाएगे हमको perimeter निकलना पड़ेगा अभी इसका ठीक है तो perimeter तर फिर मीटर aur रेक्टेंगल यूस करना ही पड़ेगा एक तो आप नहीं कर सकते तो तो फैरिमीट इन्टूू ब्रेत मेरा कितना दिया था ठाहरा सो ठीक है अब देखो अब थोड़ा दिमाग लगाना ठीक है अब यहां से निगालों के कैसे देखो लेंथ और ब्रेत ऐसा होना चाहिए जिसको प्ल्स करके हमें एक्टी आना चाहिए लेंथ और ब्रेत ऐसा होना चाहिए जिसको multiply करके 1500 आना चाहिए ठीक है तो देखो इसे length plus breath को देखती मेरे दिमाग में घंटी बज रहा है ठीक है क्या हो घंटी बज रहा है 50 plus 30 ठीक है अगर length breath में 50 plus 30 करता हूँ तो देखो मेरा 80 आता है अगर मैं length into breath 50 into 30 करता हूँ तो देखो multiply करके भी 1500 आ रहा है इसका मतलब मेरा length क्या होगा 50 breath क्या होगा 30 ठीक है तो हमसे length पूछा था तो length हमारा क्या आया 50 meter simple सा question था ठीक है ज्यादा कुछ ताम जाम नहीं था simple सा question करके दिखाया ठीक है बहुत ही easy way में करके दिखाया step to step समझाया ठीक है आपका basic भी clear हो रहा होगा कैसे कैसे करना है ठीक है इस टाइप का question आएगा तो अब बढ़ते हैं next question की तब option में देखते हैं 50 meter दिया है की नहीं ठीक है ठीक है अब next question की तब बढ़ते हैं क्या बोल रहा है the length of a rectangle plot is thrice the breadth देखो सिधी सिधा सिधी बोल दिया है एक rectangle plot है ठीक है वह उसका जो length है उसके breadth से thrice है ठीक है if the area of the rectangle plot is 6075 square meter what is it length ठीक है तो देखो simple सी बात है आपको area दे दिया है plot का आप से पुछा है length ठीक है तो simple सा तरीका है हमें length निकालना है तो बहुत ही easy way में करेंगे चलो करके दिखा देता हूं आपको देखो गई इसको करेंगे कैसे ठीक है तो हम लोग क्या करेंगे सबसे पहले breadth को हम x माल लेते हैं क्योंकि question में बोल दिया है कि जो length है वह breadth का 3 गुना है thrice है तो breadth अगर मैं x लेता हूं तो length को मेरे को length क्या हो जाएगा 3x नहीं हो जाएगा हो जाएगा अब यहाँ पर देखो area of rectangle देदिया कितना देदिया area of plot area of plot देदिया 6,775 ठीक है तो यहाँ पर area of rectangle का formula बस डाल देंगे length into breadth ठीक है यह कितना दिया था 6075 और यह length कितना है 3x यह कितना है यहोगा है डेक ही देखो है क्या कट रहे है देखो यह पुरा-पुरी कट जाएगा है डिक टूझीरू ठीक है यह 25 बार में कट जाएगा घरेत तो यह और इसको multiply करोगा तो यह कितना आ यह x square हो जाएगा 2025 किसका स्क्राइब रूट होता है guys 45 को éléments ही सिफिए कि है कि यह किसका diferen बिचरा का होगा समझ मैं आ रपको यहां पे त्रिक दिखाता हूं त्या कराव जैसे कोई भी एक नंबर है कि उनलो 65 65 है खर अगर आपको मल्टिप्लाइ करना है तो कैसे उगर हो गए ठीव 25-25 कितना होता है 55-चा कितना होता है 25 होता है 6 यहां पर 66 है आपको एक ब्ла मृ ज्यादा लेना है 7 छितना होता है 42 अब मत्लिपलाई करके देख लेना ठीख इसी Inner अगर हम यहां लिखते है 45-45 ठीख तो 55 जा कितना होता है 25 एक नमबर जादा लो 5 5 4 जा 20 एको आया ठीक है लेकिन कंडिशन क्या होना चाहिए ठीक है दोनों सेम नमबर होना चाहिए 25 35 55 65 75 इस तरह लास्ट में 5 होना ही चाहिए क्लियर हुआ गई चलो हमारा एक्स का वैल्यू निकल आया अगर एक्स का वैल्यू निकल आया तो हमारा ब्रेथ कितना होगा यहां लिख देता होगा इस ठीक है तो ब्रेथ कितना होगा मेरा 45 लेंद कितना होगा 3 इंटू 45 तो यह 3 इंटू 45 कितनी हो 45 तीच है 135 ठीक है 135 में क्या पुछा था कोशन में पुछा था लेंथ निकालना तो मारे लेंथ कितना है गाइस 135 लेंथ दिया है कि नहीं दिया है चलू अब नेक्स कुछें की तब बढ़ते है 21 कोशन क्या बोल रहा है ध्यान से समझना ठीक है अब देखो question में बोल रहा है कि एक rectangle of plot है समझ में रहा है उसका जो length है वो 25% बढ़ किया तो keep its area unchanged बोल रहा है कि area को हमें change नहीं करना है जितना area था पहले उतना ही रखना है तो वो रखने के लिए the breadth of the plot should be तो जो breadth होगा वो कितना होना चाहिए फिर से मैं समझा रहा हूँ question को देखो समझ लो एक plot है rectangle plot है उसका कुछ length होगा fixed length होगा fixed area होगा fixed breadth होगा ठीक है अभी ना poop किया तो पहले जितने length था उसका 25% बढ़ गया तो length क्या है 25% increase हो गया ठीक है और जो breadth था ठीक है जो sorry 25% increase हुआ अब question में बोल रहा है कि पहले जो area था उसको change नहीं करना है जो पहले जो area था वही area अभी भी होना चाहिए तो बोल रहा है कि अगर पहले वाला area अभी होना चाहिए तो breadth कितना होना चाहिए तो पहले का जो सिधी सी बात है common sense सी बात है अगर हमें area उतने ही रखना है तो breadth को हमें घटाना पड़ेगा क्योंकि area बहुत ज़्यादा increase हो गया 25% increase हुए तो breadth को हमें क्या करना पड़ेगा घटाना पड़ेगा तो breadth को घटाने के लिए कितना percent हमें घटाना पड़ेगा question में यही पूछा है समझ में आया है guys I hope आपको समझ में आगया होगा बहुत ही आराम से समझाया हूँ जितने आराम से समझाया हूँ उतनी आराम से आपको solution कराऊँगा दो line में देखो guys करना के simple सा है let's suppose जो old length था ठीक है वो hundred था और old breath जो था वो भी hundred था ठीक है समझ में आया अब हम क्या करेंगे यहाँ पर area of rectangle का formula लिखाएंगे old equal to new ठीक है area of rectangle ठीक है अगर आपको अपने copy में लिखना है तो लिख लो area of rectangle equal to old ठीक है old length into breath equal to new length into breath ठीक है तो यहाँ पर हम पहले वाले length into breath करेंगे यहाँ पर नया जो length into breath है वो करेंगे let's suppose मैंने length को 100 लिए breath को भी 100 लिए दोनों को 100 हंडेड लिया ठीक है 100 क्यों लिए मेरी मर्जी मेरी मर्जी मतलब calculation easy करने के लिए ठीक है क्यों 100 ही क्यों लिया क्योंकि जो percentage होता है वो 100 में calculate होता है ठीक है चलो तो 100 into 100 equal to length कितना है गाई इस length अब यह तो पुराना वाला था अब नहे वाले में क्या बोल रहा है नहे वाले में अब पूछा है breath पूछा है तो हमें breath ही घटाना अगर इंक्रीज होगे तो breath हमें पता ही नहीं है कितना है घटाना है तो हम क्या करेंगे इसको x ले लेंगे समझे है लेंगे x क्या ले लेंगे x ले लेंगे देखो इसको काट दो 25 की टेबल से काट यह 5 बार में जाएगा यह 4 बार में जाएगा ठीक है और यह कितनी बार में जाएगा यह जाएगा तो आप बता सकते हैं यह कितने बार में गया होगा यह 25 बढ़ा होगा पहले का अगर 100 था अभी 80 हुआ फिर से बोटाओं गई देखो पहले ब्रेथ 100 था अभी ब्रेथ नया ब्रेथ आया 80 तो मतलब क्या हो और 20 परसेंट डिग्रीज हो गया ठीक है तो इसका मतलब क्या कि नहीं है तो तो आप देखते हैं तेखो एस रिड्री इस पर 20 परसें अब ब्रेथ को कितना करना पढ़ा गाए 25 परसेंट डिउस करना पढ़ा गया मतलब 20 20 20 20 परसेंट परनम अब यह 20 21 नंबर अब बढ़ते है 22 नंबर की तरफ तरफिए 22 नंबर क्या बोल रहा है शिं 20% then what would be the percentage increase in the area of the garden तो guys देखो कितना simple question पूचा है question में बोल रहा है कि जो length of breath है garden का ठीक है वो दोनों का दोनों increase वो 20% ठीक है अगर length भी 20% increase हो रहा है और breath भी increase हो रहा है 20% किसका increase हो रहा है एक rectangular garden है उसके increase हो रहा है तो बोल रहा है कि कितना percent जो area है वो increase होगा CDC बात है अगर आपका length increase हो रहा है और breath increase हो रहा है तो आपका area भी increase होगा तो area कितना percent increase होगा आपसे वो पूचा है तो हम इसमें करना क्या है simple सा तर्टिक्ट लगाएंगे जो कि percentage और profit and loss में आपको करा दिया था क्या गरेंगे percentage effect लगाएंगे तो कैसे लगाएंगी फिर से दिखाता हूँ हम कि तो percentage effect लगा रहे हैं गाईस ठीक है देखो कि 20 % क्या हो रहा है length increase हो और 20 % क्या हो रहा है ब्रेथ increase हो रहा है तो दोनों increase हो रहा है इसलिए प्लस का साइन लगेगा ठीक है 20 into 20 by 100 जिए जिरो जिरो कट गया तो यह कितना जगा गैस जो जगा 40 और यह कितना जगा 4 तो 40 प्लस 4 यह कितना जगा 44 परसेंट तो हमारा एरिया कितना percent increase गए इंक्रीस और 44 परसेंट एक तो आप्षेन में देखते है 44 परसें दिया है कि नहीं दिया है तो इसी कोशन तर देखो तो वैस्ट आप्शन में देखो 44 परसें दिया हुआ है अब नेक्स कोशन की तब बढ़ते हैं क्या बोलड़ा है इफ दे लेंथ और रेक्टेंगल इस इंक्रीज वाइट 20 परसें देखो फिर से कोशन में बोल होगा ऊसका ठीक है फिर से बोल रहा है एक ठीक है एक अपर लगा कि दिखाता हूं किसे में भूरे तो परसेंटेज लगाते हैं सिजापे इसलिससे पज़ेँ पहले क्या करना है तो यह लेंथ पोल रहा है 20 पर से इंक्रीज करना होगा तो प्लेस का स्हाइन होगा ब्रिद जो बोलожно है वो स्पाहिप्रीज हो बोड़ दो और सीधा भागो profit 12% पर पहले उसको complete करो ठीक है और फिर उसके बाद पूरा का पूरा arithmetic complete करो फिर उसके बाद आप यहां पर आओ advanced math पर ठीक है यह रहे चेप्टर में चलो तो 20 into 20 हुआ अब 20 into 20 by क्या लिकिनगे 100 देखो यह plus है इसमाइनस का साहिन है तो यह तो कटी जाएगा और यहां से देखो यह काट तो इसको दो जिरो जिरो कटी है तो यह क्या जागा गाईस मैनस 4 आ जाएगा तो मैनस 4 का मतलब क्या होता है जाएगा है डिक्रीज दोरे संफ गाइनस 4 तो हमारा एंद्री तो आप्शान में देखते हैं तो म करेंस देखो ओप्षन म हमारा दी दीरीज भी 4 टेरिया बढ़ते हैं और सिह न 창्रू यह क्या बोल रहा है if each side of a square is increased by 50% देखो देखो क्या बोला है बोला है एक square है square का हर एक side 50% करके increase हो रहा है ठीक है increase हुआ the ratio of the area of the resulting square to the area of the given square देखो question में क्या बोला है बोला है कि the ratio of the square of the resulting square ठीक है मत्ब जो square का side 50% बढ़ने के बाद जो area आएगा उसका ratio निकालना है जो given square है मत्ब पहले जो sorry जो पहले area था उसका जो उससे ratio निकालना है फिर से बोला हूँगा इस ठीक है देखो एक square है उसका sides हर एक side 50% करके बढ़ रहा है तो question में बोला है कि जो square का area हैगा उसका ratio बताना है पहले वाले square से ठीक है वो बोलना है समझ माया तो समझ माया गई चलो अब इसको करना कैसे है आपको मैं दिखाता हूँ सिंपल सा question है गई दो तीन लाइन का है ठीक है सबसे सबसे पहले तो हमें पता होना चाहिए गाईस ठीक है area of square क्या होता है ठीक है area of square क्या होता है side square होता है ठीक है question में पूछा पूछा क्या था पूछा थो question में Area of क्या पूछाता ripल्टंग square 2 तमेट resulting square होगा उसका area पूछा है है तोizar उन्ह तो पूछा Building square फिकर उसका area पूछा अम आए ये अफ स्क्वाइर से कि get from to start से जी पूछा है ठीकर एक काम करते हैं आपे equal to देते हैं ठीक है square अभी मत दो ठीक है तो हम क्या करेंगे दोनों को area जब भी इस तरह question आएगा दोनों का area क्या करेंगा equate कर देंगे ठीक है equal कर देंगे तो अगर पहले वाला square में का side hundred था तो अभी 50% बढ़ गया तो area of square का formula क्या होता है side into side होता है तो यह 100 है तो नया square का side क्या होगा 150 into 150 equal to area of square कितना होता है यह square area of square कितना है है यहाँ पर side दिया हुआ है side hundred into hundred ठीक है अब देखो यह hundred तो कड़ी है यह दो जीरो दो जीरो कड़ी है ठीक है अब 5 से काटो 5 5 3 5 20 जा फिर से 5 से काटो 5 3 जा 5 4 तो यहाँ पर कितना है 9 equal to 4 ठीक है अब इसको हम सीधा सीधी इस तरह कर दो 9 इस टू 4 हमारा एंसर क्या है हो गाइस 9 इस टू 4 आएगा तो कितना सिंपल सा कोशन था ठीक है समझ में आ या कितना सिंपल सा कोशन था तो आपको इसी तरह कर दिया है 9 इस टू 4 दिया हुआ ठीक है अभी 25 पॉशन क्या बोला है नेच्ट क्या बोला है होल 20 मिटर लॉंग एंड 50 मीटर बरॉड e सरॉंडर वाई अ वरांडा ओफ यूनीफोर्म ब्रेथ और डीकर क्या बोला है या क्या है कोशन में बोला है एक हॉल है ठीक है जिसका लेंड 20 मीटर है ब्रेट 15 मीटर है ठीक है और उस लेंड और उस जो हॉल है उसके चारों तरफ एक बरंडा है जिस उस बरंडे का ब्रेट तिया हुआ है 2.5 मीटर ठीक है समझ मैं बोला है the cost of flooring the brand अगर हम उस बरंडे का flooring करेंगे तो उसका cost कितना हैगा अगर उस cost का जो प्राइज है वह 17.50 पर स्क्वाइर मीटर है ठीक है अगर पर स्क्वाइर मीटर 17.50 है तो 2.5 मीटर करेंगे तो उसका total कितना है ठीक है तो गैस बहुत ही simple question है इसको मैं दो तरीके से कराऊंगा ठीक है जो आपको best लगे आप वो करना ठीक है समझ मैं चलो करके दिखाता हूं step to step एक एक तो पहले मैं आपको diagram बता के समझा देता हूं ठीक है देखो यह hall है ठीक है यह hall है यह इसका length दिया है कितना 20 और ब्रेथ दिया है 15 ठीक है और इसके चारो तरफ क्या है टूपॉंट फाइब मीटर तूपॉंट फाइव है ना हाँ अब कोश цен में देखो करना क्या है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे area लिखेंगे टीक है एक फॉर्मूला लिखेंगे formula क्या है हो लीख के दिखाता हूं पहले अबको तो गय समझ लो रोड यह कुछ भी बरांड़ ब्रेथ ब्रांड़ लिख लेना ठीक है तो 2.5 इंटू 2.5 करेंगे माइनस 4 इंटू बेच स्कॉर्ट फॉर इंटू 4 क्यों कि स्कॉरेंगे चलो अभी यहां पर क्या करना ये यह है डी घ्रिक है इसका इमें निकालने बदावाल गया निकालेंगे फ्लेगा इस छोटा वाले नहीं निकालेंगे हम बड़ा वाला निकालेंगे, तो बड़ा वाला देखो कितना है, पहले छोटा वाला देखो, अगर हम छोटा वाला लेंध पकड़ते हैं, तो यह 20 है, जहां से 2.5, जहां से 2.5 बढ़ रहा है, तो 2.5, 2.5 कितना था, 5, तो 20 प्लस 5, 25, ओके, प्लस, अब देखो यह 15 है, ब इंटो बेत अफ बरांडा कितना दिया हुआ हुआ इंटो तुपंट फीवी थे One माइनस फ्वे वीकट में तू पंट फाइब करींगे अब करेंगे क्या गैस तेके तो नेussa य इसको 2 into 2.5 multiply कर दो, तो 2 into 2.5 कितना होता है, इस 5 होता है, तो 5 into 45 minus 4 into 2.5 into 2.5, ठीक है, अब ये देखो, 5 into 45 minus 4 into 2.5, 2.5, 6.25 होता है, और 6.25 करोगे, तो आपका answer किता, 5 into 45 कितना होता है, 25 to 22, ठीक है, minus 6.25 into 4 कितना होता है, 25 होता है, ठीक है, देख लेना करके, 25, अब 22, 225 में से 25 minus करेंगे, तो 200 आएगा, तो 200 meter square, तो हमारा जो बरांडे का जो area है, ठीक है, वो 200 निकल आया, ठीक है, अभी देखो, question में बोल देखा है, 1 square meter का, ठीक है, जो cost है, वो कितना दिया है, रुपी 17.50, तो हमें एक का दिया है, हमें कितने square meter चाहिए, 200 square meter चाहिए, meter square चाहिए, तो 17.50 into 200, यहां से point हटेगा, तो 2 0 नीचे आएगा, 0 0 कड जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पे 0 0 14 15 1 3, ठीक है, तो 3500 रुपीज, हमारा answer आएगा, तो 1 square meter का value 17.50 है, तो 200 meter का निकाल लेंगे, तो 17.50 into 200 करेंगे, तो हमारा answer आजाएगा, ठीक है, तो यह था, simple सा trick, जो direct, हम direct जो area निकालेंगे, बरंडा का वो था, अब मैं दुसरे तरीके से कराता हूँ, ठीक है, दुसरे तरीके से कैसे करेंगे, ठीक है, देखो, सबसे पहले, इसमें भी हम लोग क्या करेंगे, direct area जो होगा, बरंडा का वो निकाल लेंगे, area वो बरंडा, ठीक है, इसमें क्या करेंगे, हम लोग, ध्यान से देखना, ठीक है, उपर वाले से दिकाता हूँ, ठीक है, अगर हम लोग, यह बरंडा के side, इसका हम लोग ले लेंगे ठीक है अगर हम इसके area से अंदर वाले के इसके length of breadth से अंदर वाले के हम इससे minus करेंगे तो बाहर वाले का area निकल आएगा अगर हम इस बरांडे का length into जो area आएगा उससे ठीक है बड़े वाले से ठीक है अगर हम बड़े ये जो बड़ा वाला rectangle अगर ये 20 है length, तो बड़ा वाला कितना हैगा, तेको यहां तक 20 है, यहां और आगे बड़ेंगे तो 2.5, यहां और आगे बड़ेंगे तो 2.5, तो 2.5, 2.5, 5 होता है, 5 प्लस 20, 25, ठीक है, अब बड़े वाले का लेंद देखो, छोटा वाले का तो 15 है, यहां से यहां 2.5 बड़ रहा है, यहां से यहां 2.5 बड़ रहा है, तो 2.5, 2.5 कितना होता है, 5, ठीक है, तो यह 15 और प्लस 5, कितना होगा, 20, ठीक है, तो बड़ा व पंदरा तो यह कितना हो जागा 500 यह कितना हो जागा 300 पांच मैं से 300 गया 200 अब देखो कॉस्ट क्या दिया हुआ है कॉस्ट हमें क्या दिया हुआ है कॉस्ट दिया है वन मीटर का हमें इतना कॉस्ट दिया है तो हमें 200 का निकाल ले तो 200 इंटू 17.50 यहां से देखो 20 कड़ गया ठीक है पॉइंट अटा 20 कड़ गया अब मिल्टिप्लाइ कर दो तो आपका कितना जागा 35 कि स्वाहरा इंसर आज आगा समझ मैं तो सिंपल साथ हुष्ण दोनों तरीके से बता दिया है आपको जो तरीका फिट लग रहा है वही करना ठीक है जैसा लग रहा है वहां से भी आपकोже aiberry निकल रहा है इस वीडियो में 26 से स्टार्ट करेंगे ठीक है तब तक के लिए आप इतने कोशिंस को रिवाइस कीजिए ठीक है और आपको मैं जल्दी जल्दी कोशिश करूंगा वीडियो देने के लिए ठीक है इसके बाद वॉल्म वाला भी करा दूंगा चेप्टर ठीक है और फिर एज इसी बुक से करा दूंगा मतब इस बुक से मैं सारे चेप्टर करा दे रहा हूं कूंकि आपको जीरो टू हाइवल पढ़ना नहीं आपको बस मतब एडवांस लेवल पर तो जाने नहीं आपको बस नीचे ही लेवल तक रहना है ठीक है तो इसलिए मैं देट लेवल बंद कर दोड़ी है तो नहीं है घृष।Ay कोमुऊंट दोड़ा हो एक पैसा तो यांशा है घए तक आपका फायदा है और यूटूप गाइड्लेंस बोलता है कि सब्सक्राइब इस इन्चेयल गंदे करें विक没有 का आपके लिए वीडियो डाल रहा हूं ठीक है अगर मैं ऐसे ही होता तो अगर पैसे यह अनोत करने होते तो मेरा इच्छा खासा यहां पर कोचिन चल रहा हूं मैं उसी से अन कर लेता ठीक है पर वैसा नहीं है मैं उन लोगों की मदद कर रहा हूं ठीक है जो टूइशन एफोर्ड नहीं कर पाते हैं ठीक है बट उनको भी मैं कितना समझाओं ठीक है बोल बोल के तो मैं ठक गिया ठीक है प्रफ़र नोट नहीं बना रहे हैं वो जीरो टू हाइल लेबल करता हूं तो वो वीडियो नहीं देखते हैं तो फिर ठीक है आपको बोलना ही बे से ठीक है चलो मिलते हैं फिर नेक्ट वीडियो में दपने ले बाई बाई